कामरान ग्रूप्स, इंट्रियर डिजाइनिंग और कंस्रक्शन, कंटाक्ट अन दी नमबर्स गिवन बिलो अनुमी जनाब सियद अहमद पाशा खादरी सहाब, एमले, और मजलिस इत्षादलमस्लिमीन के मेंबर आप पर्लिमेंट और रंगाबार जनाब इम्तियाज जलील सहाब, जो अहम मजलिस इत्षादलमस्लिमीन के वियुख्रिदा कुएति इला नूर व काल बिल्मुम्नीन रखीक तलूर लो बाद में लो पाद में लो खाद में लो बाते हुआ जाए ए पुछली नाजीर दोच कर्का आप भी पुछ चाही जाएणियो जाएणिय। मतंड़ा मतंड़ा लाया जाते हुआ एएएएएएए पा splend्सी आप बास आप अबिसे नहीं जापनाऊ जितान विए र्रभी आूजड़ेलः जालू जापनाऊ जालुमा जालूम। मैं पर्ली सिर्टिहाद मुस्लिमीन के पूतरवद उमी पूर्पने इसम्बली या खुद्पुरा जनाम इहुंद पार्शा खांदे साथ से रुदारिश करूंगा कि वो भिहार के हमारे रौम मतफ़दा रुपने इसम्बली जनाम इहुंद पार्शा खांदे साथ की दूपोशी करें मैं जनाम इहुंद पार्शा खांदे साथ से रुदारिश करूंगा कि माले गाओं के रुपने इसम्बली मुफ्ती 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 मुफ् प्रेटर अपने एसंब्ली जराब फारुक्षा साथ भी खुशी करें। पुशी करें पुशी करें। आइ जेनाब फिरुष दौला सहाब ठी को लिखोशी करेंगा गूरी है श्रा लाउस दौरा ना सौरा के पार्लिसके पोटन प्री खैडियर अदरी सहाफ हमारे टौला से इसक बुखशी करें जो मुमभाई के परलिस इत्राद मुसलमी की सब्सक्रा है जनाब एम्ट पाशा खादेश साहब के बुदारिश है के महतरव जनाब अख्तर अलिमान साहब पदर बिहार परदेश की इन पोशी करें और महतरव जनाब अलिमान साहब की और वारिश पठान साहब की जनाब तस्वीर साहब की आलिद पुर्दू साहब की बरो संसारे साहब की बुद्धोशी करें डाक्टर रफार खादरी साहब की बुद्धोशी करें अब्दुल मालिक सहाब आले गाओं के हमारे मेरे अंजलिस के सदर डाक्टर खालेट की करें अबर जाउश की बिल्पूशी करें जो तांड़ के मेरे अंजलिस के अंबिद्वार और सुलभबूर के हमारे नौजवान खायद जनाब फारुग सहाद की बिल्पूशी करें अब फारुब अब खार्वार जो बिहार के अधी के मोत मुझे मैं लेशाते हाद मुस्लमीन थाए और आरे प्मीका अब फूम अब फूम हलो दो आप लिए आहे हुआ करें ओड़ी करें देशुकर श्यास्ति अश्यास्वार श्यास्यास्वार पर यहां तमाम से गुजारिश है कि इन तमाम लोगों के लिए द्वार फर्माईए कि अल्ला इनको काम्याब करें और जो इनकों काम्याबी नहीं मिली वो इन्शालला अल्ला उनको जुरूर अर खरीब में काम्याब और कामराद करें अर्टी सी में जड़ है ना जड़ आर्टी सी का जड़ जो है वो मीर उस्मान IRSयवार की वालदा जहरा के नाज हम ची फणी स्टर से मुतारिबा करते हैं क्या है प्रावटाइज करना चाहरे हैं मगर RTC से उस Z को मत निकाल लिए वो हैदराबाद की इस अजीम तारिफ का जिस्सा है मैं RTC के उन तमाम मुलाजमीन के साथ है मैं आपके घम को समझता हूँ मैं आपसे अपील कर रहा हूँ के चीफ बिनिस्टर जो आपको आफर दिये आप उसको खुबूल करिए गरीबी महेंगाई बहुत ज्यादा है यकिनन ये तकलीफ दे बात है कि RTC के कई मुलाजमीन ने अपनी जाने ली जान मत लीजिए आप चीफ बिनिस्टर ने आपसे जो बात करी है उस पर गोर करिए उसको खुबूल करिए चीफ बिनिस्टर के साथ बैठिये वो कोई खायर अजमी नहीं है आप ये कांगरेस और बीजेपी के जो कोशिशें चल रही है इनके चंगल से अजाद हो जाएए आप को आकर ये लियासत आप की है ये तिलंगाना पर आप ठाख है और जो वजिरियाला ने पेशकर्श की है मैं उमीद करता हूँ कि आरटीसी के जिम्मेदारान उसको इखलास के साथ गोर करेंगे और हम चीफ बिनिस्टर से मतालवा करते हैं कि आरटीसी में वो जो जड़ है जो जहरा के नाम से उसको बर्खरार रखेंगे क्योंकि हमको अपनी तारीफ को बचाना भी है और इतनी ज़्यादा गरीबी है कि हैदराबाद से दसेरा के वख ये जो कच्रा जो आज तकलीफ का बाइस बनावा है इसको कई उजवात हैं इसका हम कोशिश कर रहे हैं अगल से उसको साफ सफाई कराएंगे उसमें एक बज़े ये भी है कि दसेरा के तहवार के लिए ड्रैवर अपने गाउं को गए तो वहां पर आर्टीसी की बस सेलाने के लिए उनको दो सो रुपे बढ़के दिये तो माच चलेगी नौक्रियों की सफ जरूरत है गरीबी ज़्यादा है महिंगाई ज़्यादा है नरेंडर मोडी को इसकी फिकर नहीं कोई फिकर नहीं है अंदुस्तान के वजीरियादम को कोई फिकर नहीं है अब तो फैनेंस मिनिस्टर मौतरमा ने कही दिया बैंक से करें फैनेर्स बिनिस्टर कि जिद्जे मजभी और रुछानी लोग हैं वो करें कि बैंक उनको दो लो ना घरीब क्या करना मैड़म जबी रुछानी इस्पिरिचल लोगों को दो सेल्फर गुरुप को दो ये खरीब क्या करेंगा तो बोलेंगे पकुड़े की बंडी लगा लेगा क्या बात है ये कौन सा इंसाफ है बताईए आप कि अगर कोई मजभी रुहानी होगा तो क्या वो गरीब से बढ़े होगा आएगा चाहिए किसी दरंग का होगा मगर खरीब खरीब है खरीब की पेड़ की आख को मुझाना हुकूमत का काम है ये तुम्हारा दस्तूरी जिम्मेदारी है कंस्टिटूस्टल जिम्मेदारी है अफसोस है मगर पूरा देश राष्टबाद के इसमे है आज दारुस्सलाम पे लोग आए थे मैंने उसे का तुम जिम्मेदार हो तुम्हारी वज़े से तुम मेरी मुखालिफत करते रहो मुझे फिकर नहीं है मगर ये तो देखो कि तुम्हारे पैरों के नीचे जो जमीन से सिक रही है कहीं तुम गड़े में नहीं गिर जाओगे तो आज वो कहे रहें के हाँ जी एस्टी का कलेक्शन इस महीए में भी एक लाट योड नहीं हुआ अब अल्लही मालिक है क्या होने वाला है जैसा क्या मैंने कहा कि बड़े बुरे हालाद से मुल्क गजर रहा है अपने पैसों को देख कर खरचा करिये मैं आपको बता रहा हूँ याद रुको मेरी इस बात को आने वाले दिनों में बहुत ज्यादा हालाद खराब होने वाले है और बीजे पी के पास कोई आइडिया नहीं है जो को इनको वो रहा है वो रहे हैं एंटिनेशनल है इन्हे धोका दे रहा है ये फुना देरा रहे भाई हुकूमत तुम्हारी तीन सो दिन के उबर एंबी आपके राजिया सभा में आपके पास मजारिटी अर्टीज़ आपकी है तो फिर ये क्यों परेशानी हो रही है क्यों परेशानी हो रही है पहना लिए इस आद लाह उतारा दारू सलाम में मनाया जाएगा दूसरे दिन नातिया मुशारा होगा आप जरूर उसमें शर्कत करिए उसको काम्याब करिए और मौज़ जुन्मा एकराम के बसीरत अफ्रोज के दावाद को सुनिए मैं फिर से तमाम मौज़जीन का शुक्रियादा करता हूँ और अज़र दूर पाहिए शुदारे साथ से गुजारिश करता हूँ कि अपनी दूा के साथ इस जलसे को इफ्तताम पर पहुंचाँ आप तक ये लाला की दुकान चलाएंगे सेकुलरिसम को सटिफिकर्ट बाटनी इस इनकी ताइद करें तो इने सेकुलर यानि आप जिसका हाथ पकड़े उने सेकुलर मेरे अजीज़ दोस्तों और मुझरबों यही मुनाफिकत के मनलिस मुखालिफ़त करती है हम इस मुनाफिकत के खिलाब थे और है और रहें हम जानते हैं शुष सेना की सोच क्या है हम जानते हैं बीजेपी की सोच क्या है दोनों भी हिंदुत्वा को मानने वाले हैं और कभी नहीं बदलने वाले हैं अगर कांग्रेस राश्टवादी यह समद रही है कि कुछ ऐसा हम करेंगे नहीं हमारा कोई तालुक नहीं है जब आइवान में नो कॉन्फिडंस मोशन आएगा चाहे शूसेना हो या बीजेपी हो हम दोनों की मुकारिफत करेंगे इंशालला होगा और हम जो भी हकूमत बनाएगा जो भी चीफ मिनिस्टर बनेगा किसी का बनेगा हम उनको तावन देंगे ताके ना सुछ मालेगाओं में बलके धुलिया में तरफियादी काम हो और हर मसले मसायल का हल तलाश करें पीजेपी की सरकार दिल्ली में है क्या हम मिनिस्टरों से नहीं मिलते जाके काम करवाते इम्तियास जलील ने औरंगाबाद में एक ही फ्लाइट थी एर इंडिया की इम्तियास जलील ने इस मसले को उठाया और आज औरंगाबाद से एक नई तीन तीन एरलाइंस वहां से फ्लाइट लेकर औरंगाबाद से निकल हम को काम से मतलब है यखिनन हमारी आइडियोलजी बीजेपी के खिलाब है थी और रहेगी शिफसेना के खिलाब थी और रहेगी कौन सरकार बनाते तुम जानो तुमारा जगड़ा है घर का हमको नहीं मादो अब यह ऐसा दिख रहा कि दो सौतना लड़े रहे अजी वो घरीब माद मिलके लड़े अब जी एलेक्शन होते नहीं अब यह फिफ्टी-फिफ्टी क्या को बिस्कित निकलाना है फिफ्टी-फिफ्टी कि इतना फिफ्टी-फिफ्टी करेंगे भाया आप अरे कुछ तो बचाओ महारास्टा क्यवां के लिए सधारा में बारिश हुई पूरे बारिश से खेतां बर्बाद हो गया उसकी फिफ्टी-फिफ्टी किसान परेशान टमाटों की खेत परेश पूरी बर्बाद अंगूर के बाहात में पानी घुज गया मगरे फिफ्टी- विकास इसलिए मंदलिस का मौफफ ये है बहुत से लोग बूजरे थे चलिए मैं आपको मंदलिस का मौफफ बता चुका है यह हमारा मौफफ है कौन बंदा चीफ पनिस्टर पटनबिस बंदे कौन बंदा नहीं मालूब मगर मुझे इतना यखीन है कि मोड़ी तो महारास् अच्छा है हम मैट के देखिंगे किर्कीट मैंच हो रहा है इन्हों गुगली डालते या आउट होते मालूम होता है मगर याद रखवा फिर फिरा कुदब ठाकरे जाके बोलेंगे नहीं नहीं वो मराठा मानोस के लिए हिंदुत्वा के लिए हम बीजेपी के साथ हो जाते ये थोड़ा इन्हों आगे पिछे कर रहे और हमानों के दिकारे भाई मरोम खायद बोला करते से के सियासत हमारे भर की लॉंडी है आप सियासत मन खेलो हमारे से हम समझगे खेल आपका ये क्या बोलते है हदराबाद में के तू मेरी पीट खुजा मैं तेरी पीट खुजा वो खुजो अल्दा करें तुमको खुजली हो जाओ मगर ये इन्हों जारे इन्हों जारे हमारे उससे मतलब नहीं है आप जाओ अच्छा है और लड़ो रड़के दिखाओ ना तुम लोग खुलके लड़ो निकालो उसके मिनिस्टर को बीजेपी आउलों को बिल्ली से क्या मजाथ बना करें कहें महराश्टरा की अवाम का इतने दिन हो गए और एक हुकूमत तुम लोग नहीं दे सकतें महराश्टरा की अवाम की अफसोस की बात है किलेक्शन हो गया और हुपूमत नहीं बना सकते हैं क्या महराश्टरा का कि अवाम का मुफाद तुम्हारे जाती मुफाद से बड़ा है हिंदुस्तान के वजीर आजम को महराश्टरा के फग्णविस को दबता करे तु सोच ना है कि तुमारी हैसियत महराश्टरा के वाम के साम में कुछ भी नहीं है अज महराश्टरा की वाम को एक हुकूमत की जरूरत है और तुम लोग अपनी नफ की खायश के लिए अपनी अना के लिए महराश्टरा की वाम को रुस्वा कर रहे हुए उस्वा कर वो परेशान है महराश्टा की अवाम बारिश हुई खेट किसान परेशान है मगर फिफ्टी फिफ्टी अरे सोचो उन गरीमों के लिए जो पाज परेशान है मेरे अजीज दोस्तों और उस्रुगो एक और अहम बात की है के मदरिसे टिहाद मुस्लमीन पर लजाम कभी खतम होने वाले नहीं है याद रखवा लजाम लगते रहेंगे हम जब कभी वे इलक्षन लड़ेंगे ये लोग ने इनू लड़े तो ऐसा हुआ इनू लड़े तो ऐसा होगा नहीं लड़ना था देखो मैं मदरिस के मुखालिफीन से बड़े अदब के साथ कह रहा हूँ कि आप जितना पुकारना है पुकारो जितना अखबार को काला करना है करो जितना फेसबुक पे बोलना है बोलो मगर मैं और मेरी जमार पिच्ची हटने वाली नहीं है अब हम भिच्ची अटने वाले नहीं है तुम्हारे अगबार के काला करने से तुम्हारे फेस्बुक पर जूट लिखने से बोलने से तुम्हारे वो कैल्कुलेशन बताने से कुछ फरक पड़ने वाला नहीं है है अधराबाद से किशन गंज चौदा सो किलो मिटर दूर है मजाख नहीं है कुछ जजबा होगा हमारे दिलों में जो वहाँ पर जाते हैं मजाख नहीं है किशन गंज को जाना आपको देख बहुत बड़ा इमतिहान आसान सफर नहीं है मकर एक खारश है एक जजबा है और वो जजबा क्या है कि नहीं वहाँ पर सीमानचल की नाइंसाफी का खातिमा होना है और उस वक्त होगा जब सीमानचल में मनलिस के नमाइन दे कानियाब होंगे जो तबी सीमानचल का इंसाफ होगा ये तड़ाफ है ये जुस्तजू है ये मन्जिल है ये पैगाम है ये सोंथ है मेरे जीज़ दोस्तों और मुझरों सीमानचल से कामियाबी का एक सफर शुरू हुआ है अब हम पटना के उन तमाम हुकमरानों से कहेंगे कि यकीनन एक जलजला आएगा सीमानचल में सीमानचल में तब्दीली होगी सीमानचल की इस नाइंसाफी का उसी वर्थ खातिमा होगा जब आने वाले बिहार के इसमलिय इंतिखाबाद में मंदलिस के नुमाइंदे कामियाब होंगे एक खमर हुदा से नहीं बलके ऐसे कई खमर हुदा और आफ़ताब और हमारे अखतर और एमान और तसीर और अदिल की तरह लोग जब जीत कर जाएंगे बिहार के समलिय में तब ही जाकर मजलुमों के आवाज मिलेगी और उस नाइंसाफी का फातिमा होगा किस ने देखा सीमान चल की नाइंसाफी को हमने देखा है हर बारिश में हजारों एकर जमीन कट जा दी है कोई पूछने वाला नहीं और बड़ी बड़ी बातें गेडियू वाले विकास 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 ऐसी बारिश पटना में हुई के कष्टी में सफर करना पड़ा उनका डिप्ती चीफ फिनिस्टर कष्टी में बैटके निकर गया मेरे दीज़ दोस्तों और बुजरों ये चीज़ महरास्टा में इंसाब लाहुत आला हम अपना काम करते रहें हमको जो कमजोरियां हैं जो हमसे गल्तिया हम इसको दूर करेंगे और पूरे नए होसल अर्दम के साथ और इतिहात को और मजबूत करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे क्यूंकि मेरा मानना ही है एकर हमारी जमाद में इतिहात मजबूत होगा तो अवाम उस इतिहात को देखकर और मतास्र होकर हमारे पैगान को समझेगी और हमारी तरफ रागिभ होगी और हम उनके दिलों को जीत कर कामिया भी हासल कर सकेंगे मुझे पूरी अमीद है कि इन्शालला हुद आला मुटिसाब हो वारुसाब हो वो नासिब अपने समली हल्ख जात में तरफिया की काम करवाएंगे बलकि जमाद की बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी उनके खंदों पर है मैं दुआ करता हूँ और मैं उनके साथ पूरा अपना तावन पेश भी करता हूँ और अजीज दोस्तों और मुझरगों इल्जाम तो लगता रहेगा इन्हों नहीं लड़े वहाँ लड़े हरियाना मैं नहीं लड़ा फार गा शुकर अदा करो कि मैं नहीं गया मेवाद को अगर मेवाद को चले जाता तो भी तुमारे वो एक दो भी नहीं आते थी तो ये चीज हमको समझना है और मेरे अजीज दोस्तों और मुझरगों एक एहम बात ही है कि मनलिस जो कहती है कि सियासी टाखत को हासल करो आज से तीन दिन पहले इंडिनेट एक्सपरेस अख़बार में जो मशूर एक्सपर्ट्स ने एक मसमून लिखा और उसमें मुसल्मानों का हाल बयान किया क्या कहा उन्हों ने पूरा डेटा के साथ कहा कि पूरे वतन एजीज में मुसल्मानों का जो मौकफ है कि सिर्फ 14 फीसद मुसल्मान ग्रैजुएशन मुकंबल करते हैं हमारे डलीब भाई 18 फीसद हमारे हिंदू और बीसी भाई 25 फीसद और हिंदू और परकास लोग 37 फीसद ग्रैजुएशन कंप्लीट करते हैं कुँँ जिम्हदार है इसका कोई पूछेगा हूँ कि क्यों हम लोग ग्रैजुएशन कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं और ये तमाम फिकर जो है जुनूब इंदूस्तान में इच्छे हैं कौन जिम्हदार है इसका कोई जवाब नहीं देगा और मेरे अजीज दोस्तों और मुझरगों हैरत की बात ये आप ने जो मसला हमारे और वो एक नाकाम मुल्क जिसको मैं पाकिस्ताइन कहता हूँ फ्वेलियर कंट्ली है हमारा उनका कोई तखाबूल ही नहीं कर सकता मगर आपने उस मसले को इंटरनेशनलाइज कर लिया मिलादिया हूँ को जाकर उसे श्वेल कंट्ली के साथ साथी दुन्या में चलिए आपकी घल्पियों की मज़े से आपकी सब्स की मज़े से पता ही आप इनकी नाकामी ये हो मगर नहीं इनको कोई बोले अब मैं बोल दिया ये जुम्ला कल दीवी पर देखो ओवे इसमी फिर से आइंटी नेशनल बात लिया अरे भाई आपके माई बाप की बोलना क्या आइंटी नेशनल है मुल्क के वजिर आजम को तनफीद करना कोई गुना नहीं है याद रखो मुल्क के वजिर आजम को तनफीद करना ये जमूरी हक है वक्ता तकाज़ा है और जुरूरी है और जुरूरी इसलिए भी है क्योंकि अब तो फोल मी शेफ नहीं है वाटसैप में मैं शुरू से बोलू आपको दारुसलाम में एक नीटिंग किया था मैं दो साल पहले है मैं बोला था कि देखो मिया वाटसैप मत करो उसमें शेयातीन सुनरे गुफ्तवू अब महलुम हुआ कि इसराईल की एक कमपनी है वो लोग वाटसैप को भी सुनते हैं आपके फोन में जो वाटसैप के फोटुआ है मैं वो तक देख ले सकते मैंने आपका फोन अगर रखावा भी है अब यह फोन मैं रखा ऐसा फोन है यह रख दिया है आपके अब मैं वजीरियाजम के तनखीद कर रहा हूं तो उनों अपने घर में बैट कर भी सुन सकते है गुपतगू मैं यह ने वरों के उनों डैप कर रहे है परे तो अच्छा है हमारे को कोई एक ही जिंदगी है एक ही है कोई चुपावा चीज नहीं अपने पास अब जिसके पास हो दरना हमारे कोई डरनी है मगर ये टेक्नॉलोजी है अगर आप घर में फोन रखके पुटोगों कर रहे हैं या वो साम में जाने का है वो भी सुन सकते हो नहीं ये टेक्नॉलोजी है आप सोचो कि वो इसराइल की कमपनी ये टेक्नॉलोजी बेची हुकूमत वो इस कमपनी को इसराइल को पूछना चाहिए कि तुमारी हिम्मत कैसा हुई हिंदोस्टानियों के फोन के सुनने की कौन होता इसराइल हमारी बात के सुनने वाला हिंदोस्टान एक आजाजाद मों कै यहां पर जमूरियत है और वो हमारा फोन सुनते हैं ये हुकूमत पूछना चाहिए इसराइल से उस केमपेशिडर को बुला कर नाराज़गी का इसार करते के तुमारे मुल्क की कमपनी हमारे इंदोस्टानियों का फोन क्यों सुनी आप वो नहीं कुछ दिया वाटसाप को पूछ रहे हैं अरे वो कमपनी को पूछो ना वो जो इसराइल की जो सीक्रेट सर्विस रूसर कूछो ना क्यों नहीं पूछ दिया क्यों दखते हैं लोँ से अब बताईए क्या हो रहा है इस माक में कि फोल की बुटगो या सेफ नहीं रही है अरे क्यों क्या सुनींगे भाई आप अब क्या बैतुलखला में आके देखिंगे कौन सा सेंपू इस्तेमाल करो सर के उकर या फिर आप कोई कमोट में देखिंगे कित्टी मिगदार में तखते ताम उसपे जा रहा है अरे हक्ट क्या है इस म parlé कि क्या क्या देखेंगे आप क्या क्या देखिना चाते क्या बचबने में ऐसे होता देखओ जो त्रब से नहीं इसी होता खाइसाद मेही करें तो इसी होता खाइसाद निकालने का मुद्ग direct है आपको क्यों तकलीप हो रही वह मात कर रहा होँगा विचारां को पार करो अच्छा करो सही काम करो हलाल काम करो लीगन काम करो लीगन क्या है वार्ट सबस और सोचिए हमारा नुछियर व्लाइंट हैं नुछियर प्लाइंट में मैलवेर डाल दिये नूधियर प्लाइंट में मुल्क में कुछ अन्हाइड राष्टपाद राष्टपाद की बात करने कि हमारे नूकलियर ब्लांक में मालवेड दालनेगे तुम लोग कौन है यह लोग या तंकवादी है कौन है कुछ नहीं है क्यूंकि आप राश्ट अलाज क्या ठेका लेके मेरे अजीज दोस्तों और मुज़ुगों अजीब खीब खालाज पार्शी बोखान मंदी है लोग परेशान हैं मगर हमारे वजीर आजम ठाईलेंड ने है आरी सी पी एगरिमेंट साइन करने जा रहे हैं जो लोग दूद का कारोबार कर रहे हैं तयार हो जाओ अगर वजीर आजम आरी सी पी का एगरिमेंट साइन करेंगे तो आस्टेलिया और न्यूजिलेंड से तुम जो दूद बेश्टे पालडर बेश्टे उससे आदी से बढ़ते खीमत पर यहां पर इस मुन कुने आजगा क्या होगा यहां इकारोबार कर रहे हैं अगर वजीर आजम अगर आरी सी पी का एगरिमेंट साइन करेंगे तो चाइना बन लागे सिस्टी परसंट कम रेक पर हिंदुस्तान की मार्गितों में भर जाएगा क्या होगा उन वरीमों का हाओ जो बारा बारा तेरा सिरा घंडे पावर लूम पे कांग करके टीवी के मरीज बन जाते आप ब्रक्तवाद की बात कर रहे हैं वजीर आजम अगर आप वाखे में हिंदुस्तान को बचाना चाते हैं तो मत साइन करो वारी सी के एगरिमेंट अरे भागरें जाएगरिमेंट जेश के घरीबों से बढ़कर हमारे घरीबों से बढ़कर कोई एगरिमेंट नहीं हो सकता ट्रेट का अगरिमेंट आप सुचिए हाटी कल्चर सरी कल्चर सब हाग कुआ जाएं और कांगरेस वाले आप बखालिफत कर रहे क्या आप ने आसियान का एफटी एगरिमेंट कांगरेस वाले हैं जो है समझते के बस लोग भूल जाएंगे हम भी थोड़ा कुँचम कुँचम पढ़ना आता है हम भी सियासत के तालिबे मेरे अजीज दोस्तों और मुस्रगों ये चेहन एहम बाते मुझे आप तक पहुंचाना था यकिनन मने लिसे इतिहाद मुस्लमी के लिए ये बड़ी खुशी की बात है मैं खिराज अखिदत पेश करता हूँ और दौा करता हूँ अल्ला से वो मन्रिस के उन तमाम मरूमीन को वो खायदीन को जिन्होंने इस सियासी जमाद का सफर का आगास किया था जिन्होंने खाथ देखा था और मैं एकमनान के साथ कह करा हूँ कि भी मिरे खाब पूरे नहीं हुए इसलिए मैं काईता हूँ के खाब देखना शुरू करो ये हम सिर्फ बिहार की एक सीट पर ने बल्किया और एसमली घलके जाच पर सीमान चल की इंसाफ के लिए बिहार की तरफी के लिए हमको अपने उम्मीद्वारों को कानि करना है यखिना इंशाल्दा हो ताला और अंगाबाज में दुबारा हूँ कमारा मेले मुद्वक कराना है शोलापूर से नांदेर से बालापूर से भीमंडी से और हमारे इस बाइक उल्ला से हमको कामियाब करना है एक बात बताना चाहता हूँ कि आज हमारा इतिहाद चीफ चीफ कर ये कह रहा है यगर हम इस वक भी अगर मुद्वक नहीं होगे तो फिर कल होगे हमने महराश्चा के अंदर मैंने खुद ने ये महसूस किया है कि अगर हमारी खयादत नहीं खड़ी वो पा रही है तो कोई गैर इसके लिए जिम्मेदार नहीं है कई ऐसे हमारे ही अंदर ऐसे कुछ लोग है जिनकी वज़े से आज हमारी ख्यादत खड़ी नहीं वोपा रही है आज ये वक्त की जरूरत हो गया है कि हम लोगों को अपनी सियासी ताखत बनाना ही पड़ेगा क्योंकि मुल्क जिस राह पे जा रहा है जिस तरफ इस मुल्क को ले जा रहा है अगर वो देख कर वो समझ कर वो मैसूस करके भी अगर हम अपनी सियासी ताखत नहीं खड़े कर पा रहे हैं तो कहीं न कहीं हम अपनी फाउन के साथ धोका दे रहे हैं बहुत सारे लोग मैं जब लोग सभा के अंदर खड़ा था 28 दिन पहले असाथ ने हुक्म दिया कि औरेंगाबाद से हम लड़ेंगे अलेक्शन और मुझे ये मुखा दिया गया कि औरेंगाबाद से मैं लड़ूँगा तो बहुत सारे लोग इल्जाम लगाना शुरू कर दिये ये जीतने के लिए थोड़ी खड़ा है देखिए अब ये मजलिस खड़ी हो गई अब ये वोट काटेंगे और शिससेना जीत कर आएगी 20 सारों से शिससेना जीत कर आ रही थी मैं अपने लोगों से यही कहता था कि इनको जवाब देने की ज़रूरत नहीं है वोटिंग के दिन जवाब देंगे और जब नतीजे आए तो हमने उन लोगों के उपर कोई छोटा मोटा कोई सादा सा थपर नहीं बनकि जोड़दार एक तमाचा रसीद करके उन्हें जवाब दिया ऐसा तमाचा रसीद करके जवाब दिया कि डॉक्टर डैंग के थपर की गौँच कहीं सालों तक सुनाई देगी कहीं सालों तक सुनाई देगी जीत इसलिए मुम्किन हुई कि हर एक नहीं ये कहा कि कुछ भी हो जाए मैं हर वक्त एरे गेरे को वोर्ट देता था लेकिन इस वक्त मेरा भाई खड़ा है मेरा वोर्ट उसी को जाएगा इसी की वज़ा से ये जीत हमारी नसीब होई लेकिन अब जब हम खड़े तो बारा वही हमारे ओपर इल्जाम लगाए जाते है 288 सी सीटे हैं जबाली सीटों के ओपर हमने एलेक्शन गड़ा कहीं ऐसी सीटें थी जहां पर हमने बहुत अच्छे वोट हासिल किये जिसकी वज़े से एक यखीन पैदा होता है कि आने वारा वक्त मोदी जी तुम तो नारा देते है कि अच्छे दिन आने वाले हैं अच्छे दिन तो हमारे आने वाले हैं इसके लिए बहुत ही सूच बूच के साथ हमें आगे बढ़ने की जरूरत है आज हमें इतनी खुशी हुई कि हम बिहार के अंदर अपने ख़दम जमा चुके है इंशादा वो दिन दूर नहीं कि 2014 के अंदर जब दूबारा यहां पर आंगे तो इन्शाल्ला अपतर अल्मान सहाथ भी नहीं पर हमारे विधान सभा के सदल्सिया के तौर के वो पर आएंगे इन्शाल्वा लूग सभा नंचाल्वा लूग सभा में आंगे बस मेरे भाईयों मैं सिर्फ आप लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि हम लोगों को आज मुत्त होने की जरूरत है बहुत तरह के इंजाम लगाए जाते है हमारी ये खायश है मैं यहाँ पर आप सब की तरफ से महराश्या, बिहार, तिलंगाना, अंध्रा जितने भी जिम्मेदार बैठे हुए है हमारी ये खायश है कि इस दारुस्सलाम के अंदर अभी असद सहाब को जहां जहां पर भी महराश्या के अंदर जल्से करने के लिए जाना पड़ता था हमने हेली काट्टर का इंतजाम किया था हमारे फिरंडी के भाई में इल्तेजा किये कि एक सभा कुड़ु भाई मुझे मालूम है आप कि इतनी मरतबा फोन करते थे कि एक सभा और दे ली दिएगा लेकिन हम नहीं दे पाए क्योंकि वक्त नहीं था हमारी खायश थी कि हमारे आपके पास भी पहुंचे इसी लिए लिए हमारी आपकी सब की जिम्मेदारी है कि इस दारुस्सलाम के अंदर इंशालला असद अदीन अवैसी साहाब का खुद का अपना हेली कॉप्टर यहां पर खड़े रहना चाहिए ताके हम हर जगा पहुंच सके और यह आपकी हमारी सब की जिम्मेदारी है हमने कई जगे के आउँ पर यह कहा था कि हमें सिर्फ वोट नहीं अब नोट की भी जरूरत है कई हमारे दरिब कैंडिडेट्स थे जो जीते नहीं सिर्फ पैसों की वज़े से को वोट के साथ तुम्हें नोट भी देना पड़ेगा क्योंकि आज अगर हमें अपनी ख्यादर खड़ी करनी है आज हमें जालकर्ड में पश्चिन बेंगाल में बिहार के अंदर अगर जाना है हम चाहेंगे अफ्तर भाई ये जिम्मेदारी आफ हमारी हम पूरे महराश्चा से जमा करेंगे और इंशालला वो दिर लेकर आएंगे कि यहां पर दारुस्सलाम के अंदर हमारा खुद का अपना हेरी कॉर्टर होंगा ता कि हम पूरे हंदोस्तान में असर शाब को दोड़ा सके है दोस्तों मैंने देखा है मारा श्वा के येक्षिन के दिरान चार-चार सौ किलो मीटर का हर रोज पनच-पास-सौ किलो मीटर का हर रोज सफर असर सहाब गारी से करते इतनी खराप सरके लेकिन क्यों करते वो इस लिए कि हमारी खैयादत वहाँ पर खड़ी हो सके हमें जितने चाहिये था उतने नहीं है नतीजे जैसे चाहिये था हमें नहीं मिले है लेकिन हसल सहाँ हम आपको वादा करते है कि इंशालला आने वाले वक्त में हम पुरी मेहनत करेंगे और लोगों को भी एहसास होगा आज गफार खादरी साहब हारने के बाद भी जब लोगों के बीच जाते हैं उनका शुर्दी आदा करने के लिए ये नासे सिद्धी जाता है लोग गले मिलकर रोते हैं जिनों ने वोट नहीं दिया वो भी एहसास करते हैं और बोलते हैं कि हमसे गल्दी हो गई हमने देना चाहिए था लोग जीत कर नहीं आते हैं तुम तो हार कर भी हमारे बीच में आए हैं इसी लिए वो उनका शुर्दी आदा करते हैं आज उन्हें एहसास होता है इन्शालला ये एहसास पूरे मुल्क में होगा और वो दिन दूर नहीं होगा जब लोग सभा के अंडर भी हमारे बीज इन्शालला ज्यादा तालाग में बैठेंगे और विधान सभाव के अंडर भी हर जगा पर इन्शालला मजले से इतिहाद अब एवन टाउन्शिप चिविला और मुईनाबाद के दर्मियान में रोड से 1.3 किलोमेटर आबादी से लगा हुआ तमाम डेवलेप्मेंट के साथ जहां आप अपना घर बना के रह सकते हैं जो है बिलकुल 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 आबादी से लगा हुआ चार लाख में सो गज का प्लॉट ड्रेनेज, इलक्रिसिटी, फुटपाथ, बीटी रूड, कॉलेज, बस स्टॉप जैसी तमाम सहूलियतें दस्तयाब हैं आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तक्बिल बदल सकता है मजीद मालूमात के लिए हमें कॉल करें अड्रेस पिलर नमबर 235 अपोजिट फिशर्स डिपार्टमेंट राजिंद्रनगर हैदरबाद कॉंटेक्ट 7799603838